हाय गाइस, मेरा नाम है संचित और आप देख रहे हैं techbar. आप लोग को एक इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ। लाइक मैं जब ये यूट्यूब चैनल खोलने गया था ना, मेरा मोटिव ही ये था कि मैं आप लोग को काफ़ी नई नई टेक्नोलॉजी दिखाऊंगा। और आज जो मैं आप लोग को वीडियो दिखाने वाला हूँ ना, वो पूरा प्योर एआई या फिर रोबोटिक वर्ल्ड का एग्जाम्पल है और हो सकता है आपको बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग लगे, क्योंकि मेरे लिए ये सुपर क्रेजी चीज़ थी। मैं आप लोग को इंट्रोड्यूस करवाता हूँ xiaomi के robot से, जो कि आपके घर की सफाई करेगा। तो यहाँ पर कैच ये है कि इसका price जो है पच्चीस हज़ार रुपये है। और लोग क्या करते हैं, अपने काम वाली को मतलब महीने की उसकी जो भी सैलरी होती है उसको हटाकर सोचते हैं कि चलो भाई एक बार ये खरीदते हैं और सालों साल जो है मस्त चलेगा ये। लेकिन हम लोग ये भूल जाते हैं कि जो ये xiaomi का robot है ना, ये घर की सफाई करता है, लाइक बहुत ज़्यादा अच्छी सफाई करता है। लेकिन जो मैन मेड सफाई की बात है ना, वो उसको रिप्लेस नहीं कर सकता, क्योंकि कुछ कुछ कमियां रह ही जाती है। और मैं ये बोल सकता हूँ, अगर आप लोग चाहते हो कि सुबह से लेकर शाम तक आपका घर साफ रहे, मेंटेन रहे, तब आप इसको छोड़ सकते हो अपने घर में चलता हुआ। इसके अंदर सारे एडवांस सेंसर्स देखने को मिल जाते हैं। ये जो है बहुत ही इंटेलिजेंट है, स्मार्ट है और भाई मुझे बहुत पसंद आया। और जो प्राइस सेगमेंट रखा है ना, वो, वो जो डाइसन है ना, डाइसन को लिटरली किल कर दिया है इसने। मैं आप लोग को बताता हूँ एक्साइटिंग चीज़ें। सबसे पहले जो देखते ही इसको हर किसी के माइंड में क्वेश्चन आएगा ना कि भाई ये इतना पावरफुल नहीं लग रहा, लेकिन मैं आप लोग को बता देता हूँ कि ये काफ़ी पावरफुल भी वर्क कर जाता है। लगा लो कि थोड़ी बहुत गंदगी हो गई है आपसे, कुछ गिर गया है, कुछ छोटे मोटे लगा लो आपने बिस्किट खाए थे, मतलब आपके घर में किड्स है तो उन्होंने थोड़ी सी गंदगी मचा दी, तब आप इसको ऑन कर सकते हो और ये अच्छे से डीप क्लीनिंग बिल्कुल कर लेगा। जो कि आपको जो है झाड़ू लेके जाना पड़ता सफाई करने के लिए, वो ये चीज़ रिप्लेस बहुत प्यार से कर सकता है। तो ये एक मेरे को बहुत अच्छा एडवांटेज लगा। दूसरा जो हर किसी के माइंड में इसको देखते ही क्वेश्चन आएगा ना कि भाई जनरली क्या है, सीढ़ियों से गिर जाएगा या फिर इसको कहीं पे सफाई के लिए लगाएंगे तो ऊपर नीचे नहीं चढ़ पाएगा। लेकिन जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बोला था, ये काफ़ी ज़्यादा इंटेलिजेंट है। तो इस चीज़ को यहाँ पर मैं प्रूफ करने के लिए आप लोग को एक टेबल पर रख कर दिखाता हूँ इसको। और ये सफाई करते करते पूरा स्कैन करता है और ये गिरता नहीं है, क्योंकि इसके अंदर एक सेंसर लगा हुआ है जो कि डिटेक्ट करता है कि मैं गिरने वाला हूँ या फिर नहीं। ये मुझे बहुत ही मस्त चीज़ लगी। दूसरी बात, यहाँ पर मैं अगर आप लोग को अपने ऑफिस का एग्जाम्पल दूँ या फिर इनफैक्ट अगर घरों के एग्जाम्पल दूँ, तो हर घर के अंदर ना एक चौखट बनी होती है कमरे से दूसरे कमरे में जाने के लिए या फिर लॉबी में जाने के लिए, तो ये वो भी चढ़ लेता है। तो ये चीज़ें काफ़ी अच्छी करी है xiaomi ने, तो मुझे बहुत मस्त लगा। इनफैक्ट कारपेट भी बहुत प्यार से चढ़ जाता है। और अच्छी बात तो ये है, इसके इंटेलिजेंट होने का एक और रीज़न मेरे को जो दिखा कि ये ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेता है क्या मैं मार्बल पे हूँ या फिर कारपेट पे हूँ। और मैं आप लोग को बताता हूँ, झाड़ू पोछा या फिर vacuum, ये सारे जो है ना मतलब हम अलग अलग चीज़ें खरीदी हुई है ना हमने इन चीज़ों के लिए। ये xiaomi का जो robot है ये ऑल इन वन सोल्यूशन है। इसके अंदर जो है एक पानी का टैंक टाइप सा दे रखा है छोटा सा, उसके अंदर पानी भर के जो है एक तरीके का पोछा भी मारेगा, जो कि बिल्कुल अच्छा काम करता है। मैंने टेस्ट किया। लेकिन मैं ये भी कहना चाहूँगा जो इंसान के हाथों की सफाई होती है ना, वो रिप्लेसमेंट होना थोड़ा सा अभी ट्रिकी है। बट हाँ, अगर ये पूरे दिन आप इसको लगाए रखोगे तो ऑब्वियसली भाई घर तो चमकता हुआ दिखेगा ही दिखेगा। तो ये एक एडवांटेज ज़रूर है। लेकिन मैं आप लोग को बता देता हूँ कि ये क्रेजी टेक है। और मैं आप लोग को एक और मस्त बात बताता हूँ कि ये बेड के नीचे घुस के भी सफाई कर लेता है, बट एक कंडीशन है, अगर जो इसकी मतलब हाइट है ना robot की, उससे थोड़ा सा और ऊंचा होना चाहिए एरिया, मतलब आपके बेड का, तभी उसके नीचे जाएगा। नहीं तो इसको लगेगा कि नहीं भाई मेरा मतलब सेंसर चलने बंद हो जाएंगे, तो इसको थोड़ी सी हाइट ऊपर चाहिए अपनी हाइट से अंदर घुसने के लिए बेड वगैरह के। तो मेरी बेड की तो हाइट थी ज़्यादा और ये अंदर की भी सफाई कर देता है, जो कि आपके घर के काम वाली शायद डेली बेसिस पे स्किप कर दे। तो ये मुझे एक बहुत ही सही चीज़ लगी थी। तो ओवरऑल मैं कह सकता हूँ कि ये इंटेलिजेंट है, स्मार्ट है, हेल्पफुल है, काफ़ी क्रेजी टेक है। इससे भी ज़्यादा कमाल की बात आ जाती है इसकी ऐप के अंदर, जिससे आप स्केड्यूल कर सकते हो कि किस टाइम आपको सफाई चाहिए। इनफैक्ट पूरे घर का आपका ये मैप बना लेगा पहले पूरा घूम कर कि भाई कहाँ पर क्या चीज़ रखी हुई है, और उसके अकॉर्डिंग जो है ये ऑटोमेटिकली चलेगा। और क्योंकि इसने मैप बना लिया है तो अगर इसको लगेगा ना कि हाँ मेरी अब चार्जिंग ख़त्म हो गई है, तो ऑटोमेटिकली घर में जो है घूम फिर कर वापस आके इसको एग्जैक्टली पता होगा चार्जिंग पॉइंट कहाँ पर है, और खुद ये चार्जिंग पे लग जाएगा। वाओ, तो यहाँ पर तो xiaomi ने भाई किल कर दिया है। और मैं आप लोगों को बता सकता हूँ कि कमियाँ क्या है। तो मैंने नोटिस किया है कि कहीं पर भी बहुत सारी तारें हैं तो ये उसको स्किप करके चला जाता है। ऑब्वियसली इतना भी कोई बहुत बड़ा robot नहीं है कि जो तार हटा के उसके नीचे पोछा वोछा मार दे, सफाई वफाई कर दे, वो सब चीज़ें पॉसिबल नहीं है। वो आपको मैनुअली इसको एक तरीके से हेल्प करनी पड़ेगी कि पूरा एरिया मतलब एक एटलीस्ट वायर या फिर बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें ना रखी हो जो कि इसके सेंसर को लगे कि मेरे आगे हिंड्रेंस है, तो ये एक दिक्कत वाली बात बन जाती है। और काफ़ी बार मैंने ये भी देखा है कि ये टकरा कर समझता है किसी चीज़ से कि हाँ भाई मेरे आगे कुछ है, तो वो भी एक छोटी छोटी कमियां मिल जाती है। एनॉमलीज यार हर प्रोडक्ट के अंदर होती है, बट मैं नहीं कहूँगा कि ये फर्स्ट जनरेशन वाला प्रोडक्ट है। मेरे हिसाब से ये फुल्ली लोडेड है और पूरा तैयार है हमारे इंडियन होम में वर्क करने के लिए। जैसे कि मैंने बोला था, पूरे दिन सफाई को मेंटेन कर रखने के लिए ये बिल्कुल परफेक्ट चीज़ है। मेरे हिसाब से आप ज़रूर खरीद सकते हो। एक और बात मैं आप लोग को बता देता हूँ, कमी तो नहीं है ये, बट ऑब्वियसली मेंटेनेंस हर प्रोडक्ट की होती है। जो मैंने आप लोग को बताया था ना, एक छोटा सा टैंक दे रखा है पानी भरने के लिए जो पोछा मारता है, उसको बार बार रिफिल करना पड़ सकता है अगर आपका काफ़ी बड़ा कमरा या फिर बड़ा घर है तो, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। और बैटरी बैकअप की बात करूँ तो यहाँ पर मुझे अच्छी चीज़ें लगी है कि ये एक से दो घंटे का बैटरी बैकअप दे देता है, डिपेंडिंग किस स्पीड पे चल रहा है ये, किस तरीके का टास्क कर रहा है, vacuum कर रहा है, मोपिंग कर रहा है, इन सबको काफ़ी मतलब काफ़ी सारे यहाँ पर यूज़ केसेस बन जाते हैं। तो इसलिए मैंने इतना बड़ा डिफरेंस दिया एक से दो घंटे का। तो आपके घर की कंडीशन के अकॉर्डिंग ही बता सकता है कितने सेंसर वर्क कर रहे होंगे। तो मेरे हिसाब से एक दो घंटा बहुत सही होता है यार, इतने घंटे की सफाई लिटरली कोई नहीं कर पाता। और क्योंकि ये डीप क्लीन करेगा बिल्कुल नीचे घुस घुस के भी, तो वो भी एक अच्छी चीज़ बन जाती है। और ऑब्वियसली आप ऐप से जो है ना रिस्ट्रिक्ट भी कर सकते हो कोई एरिया, अगर आपके जो किड्स है वो पढ़ रहे हो या फिर कोई आ रखा हो आपके घर में, तो उस एरिया को आप रिस्ट्रिक्ट कर सकते हो, वहाँ पर ये robot नहीं आएगा। तो ये भी एक एडिड एडवांटेज ज़रूर है। मेरे को पहले लगता था कि xiaomi जो है ना अच्छे प्रोडक्ट्स बनाता है, बट मुझे नहीं पता था कि xiaomi का मोटिव ये है कि चीज़ों को इतना ज़्यादा स्मार्ट कर दो कि बिल्कुल इंसानों की नीड ख़त्म हो जाए। तो ये मुझे बहुत ही क्रेजी बात लग रही है। मैं बहुत ही ज़्यादा इस robot का फ्यूचर देखना चाहता हूँ कि क्या आगे और ये इन्हेंसमेंट लेके आता है। अभी के लिए तो मैं कह सकता हूँ ये टू गुड टेक्नोलॉजी है। मेरे को बिल्कुल आइडिया नहीं था कि ऐसी चीज़ें कमर्शियली भी अभी अवेलेबल है। मेरे हिसाब से आप लोग को ज़रूर ख़रीदनी चाहिए और होपफुली आपको एक्साइटिंग लगा हो। तो यहाँ पर वीडियो खत्म हो जाती है। आप लोग मुझे बताना कि आप और क्या जानना चाहते हो, हो सकता है कि मैं आपका रिप्लाई कर दूँ। और इस वीडियो को वो लाइक करके ज़रूर जाना और शेयर करना अपने मम्मी पापा सबके साथ। <laughs> और अगले मिलते हैं। Thanks for watching.